नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के संबंध कितने प्रगाढ़ हैं और ये संबंध कितने दिनों तक चलेगा, इसको लेकर के अक्सर चर्चाएँ होती हैं, लेकिन इन सब के बीच में नीतीश कुमार ने आउट ऑफ द बॉक्स होकर के जिस तरह से सीबीआई की कार्रवाई और चार्जशीट दाखिल करने के बाद लालू प्रसाद और उनके परिवार को लेकर के जो बातें कही हैं, उसको लेकर अब नीतीश कुमार भी कटघरे में खड़े हैं। आपको बता दें कि नीतीश कुमार को कहा यह जाता है और नीतीश कुमार की आइडियोलॉजी को बताया जाता है कि वो ट्रिपल सी से समझौता नहीं करते हैं, क्राइम, करप्शन और कम्युनलिज्म से। लेकिन इस बार जिस तरह की बातें सामने आई हैं कि लालू प्रसाद और उनके परिवार सहित चौदह लोगों पर आरोप पत्र दाखिल होने के बाद नीतीश कुमार से जब इसका सवाल पूछा गया तो उन्होंने बचाव के लिए साफ तरीके से कहा कि ऐसा तो वो लोग करते रहते हैं। इन सारी बातों को लेकर के नीतीश कुमार एक संवैधानिक संस्था को लेकर के भी सवाल खड़े कर रहे हैं और इन्हीं सब मामलों को लेकर के नीतीश कुमार पर भारतीय जनता पार्टी ने निशाना खोला है। कहा यह जा सकता है कि नीतीश कुमार की जो फाइल दब गई थी, भारतीय जनता पार्टी लगातार ये कोशिश कर रही थी, इस अंदेशा में थी कि एक बार फिर से नीतीश कुमार वापसी कर सकते हैं, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से नीतीश कुमार के विरुद्ध बहुत मजबूती से खड़ी है। इन सारी बातों को लेकर के सबसे पहला बयान रविशंकर प्रसाद ने दिया। उन्होंने कहा कि लालू प्रसाद के बचाव में नीतीश कुमार का उतरना कहीं ना कहीं शर्मनाक और दुर्भाग्यपूर्ण है। ऐसे Bihar के मुख्यमंत्री ने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर अपनी आंखें मूंद ली है, ये बातें अब साफ नजर आने लगी है। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने पत्रकारों से कहा कि नीतीश भ्रष्टाचार के मामले में लालू और उनके परिवार के सदस्यों का बचाव कर रहे हैं, अपने जीवन की जमा पूंजी से समझौता कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने लालू के रेल मंत्री रहते हुए भ्रष्टाचार के एक मामले में सीबीआई द्वारा आरोप पत्र दाखिल करने पर शनिवार को असहमति जताई। इन सारी बातों को रखते हुए रविशंकर प्रसाद ने जम करके हमला किया है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि महा अब मैं इस महागठबंधन में वापस आ रहा हूं तो नई नई चीज़ें शुरू हो गई हैं। क्या यही तरीका है? ऐसा जान पड़ता है कि वे मनमर्जी कर रहे हैं। इस पर रविशंकर प्रसाद ने कहा, मुख्यमंत्री 2017 में भ्रष्टाचार के मुद्दे पर खुद अलग हुए थे और अब वे ऐसा बोल रहे हैं। जिस तरह की बातें सामने आ रही हैं उसे देख करके साफ लग रहा है कि नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी के बीच तलवारें खिंच गई हैं। जिस तरह से आपने ये भी देखा होगा कि नीतीश कुमार पत्रकारों से बातचीत के दौरान जो बातें कर रहे हैं, जिस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं, उसमें चौदह लोगों को आरोपी बताया, बनाया गया है और सीबीआई ने लंबी पूछताछ की है। इस बीच आपको बता दें कि जहां लालू प्रसाद के ओएसडी रहे भोला यादव की गिरफ्तारी करके उनसे पूछताछ की गई थी, वहीं तेजस्वी यादव के जो सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं, उनको भी सीबीआई ने बुलाया था, उनसे भी घंटों पूछताछ की गई है। इन सारी बातों को लेकर के जब सीबीआई ने रेलवे में ज़मीन के बदले नौकरी घोटाले को लेकर राजद सुप्रीमो और उनकी पत्नी राबड़ी देवी, बेटी मीसा भारती सहित अन्य लोगों पर जब आरोप पत्र दाखिल किया, उसको लेकर के जब नीतीश कुमार से सवाल पूछे गए थे तो नीतीश कुमार ने स्पष्ट तरीके से कहा था कि सीबीआई द्वारा आरोप पत्र दाखिल किए जाने पर नीतीश ने यह स्पष्ट किया था कि उस मामले में कुछ नहीं निकला। अब मैं इस महागठबंधन में वापस आया हूं तो नई चीज़ें फिर से सामने आने लगी है। हालांकि इस सारे मामलों को लेकर के तेजस्वी यादव ने भी कहा था कि महागठबंधन की सरकार बनने के बाद भाजपा जो है वो बेचैन है और इसीलिए संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग कर इस तरह के मामले सामने ला रही है। हालांकि जानकारी ये भी बताते हैं कि ये कोई पहला मौका नहीं है, लगातार इस तरह की बातें होती रही हैं और राजनीति में इस तरह की बातें होती रहती हैं। लेकिन इन सब के बीच जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी काफ़ी एग्रेसिव हो गई है, चिराग पासवान एग्रेसिव हैं, वहीं आरसीपी सिंह रोज़ नए नए खुलासे कर रहे हैं। इन सारी बातों को लेकर के एक तरफ महागठबंधन की सरकार और दूसरे तरफ महागठबंधन के भीतर भी राष्ट्रीय जनता दल में हंगामा शुरू हो चुका है, विरोध की राजनीति शुरू हो चुकी है। अब देखने वाली बात होगी कि भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से नीतीश कुमार पर हमलावर है, आगे की रणनीति क्या बनती है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।